हाई स्टुडेंट्स वेलकम तो अफिशल यूट्यूब चैनल ऑफ संडिकर्ड केरियर ग्रूप आज की वीडियो है हमारी एंडिया जो 2016 का पेपल हुआ था सेकेंड उसकी सिनॉनियम और एंटॉनियम की लेट्स देट वन बाई वन आर फिस्ट कोशन इस अब एक तरफ फे भीचना दूसरी तरफ देख के सिनॉनियम क्या होगा अब कल्प्रिट के क्या सिनॉनियम हो सकते हैं एक्यूस्ट क्रिमिनल अब दिखते हैं ऊप्षिंस पहला एक्विट पनिश रिलिव को मतलब क्या होता है एक्विट का मतलब भी होता है जिसने कोई अपराद किया हो एक्यूस्ट एक्विटेट जिस्पे कोई अरोप लगा हो उसके बाद पनेश्ट होता है, जिसके पथे होएं कोई अ रैप लगओ, उसके बाद जो डूरीवएं, रिलेच्स, आइद्ध्र के दो मतलब है, एक तो हम बोलते है कि मुझे सुना नहीं, पॉर्ड बीज के दोबारा रिपीट कर देजीए, जिए प्लीज्ट होधोर है, और जो नेक्स giving मतलब माफी ठीक है so here एक तरफ है क्या arrest करना दूसरी तरफ mark कर देना option D जो है हमारा correct endonym है let's move to next question thrifty as he is he can well afford to live within his means thrifty thrifty का मतलब हम बहुत बार बढ़ चुके हैं बताओ thrifty means miser miser economical मतलब conjuice तो अब देको options careless होता है बे पर बहा जिसको care ना हो careless foolish person instinctive, sentimental, extra wisdom what is instinctive not planned instinctive का मतलब होता है कोई चीज जो पहले plan ना की गई हो instinctive means कोई चीज जो plan ना हो not planned उसके बढ़ सेंटिमेंटल sentimental होते है emotional उसके बाद आचाओ नेक्स एक्स्टा बेचेंट बहुत बार पर चो एक खर्ची लाविश अब एक तरफ है पर जो समाइजर एकोनोमिकल दूसरी तरफ है extra wisdom option D is the correct endonium next question do not give him a responsible job he is immature उसको कोई responsible job मन दो immature है मतलब अभी नादान है not mature अब देखो options देखते thoughtful, cautious, calculating, seasoned thoughtful thoughtful को या लिखते हैं वहाँ भी नादान है thoughtful समझदार एक लाद को immature है दूसरी प्रबह thoughtful है समझदार है hence option A जो है हमारा correct endonium हो गया अब देखते हैं बाक्य options cautious, cautious मतलब होता है alert, सतर्क alert vigilant next question है calculating calculating मतलब जो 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 जी count हो सके, calculate हो सके उसके बाद season season जो particular time पर आता है particular time अब देखिए option हमें मेरी गया thoughtful is the correct endonium now let's move to next question I was prepared to show my hand provided he agreed to do the same show my hand का मतलब होता है कोई plan जिसको reveal करना to reveal a secret to reveal secret reveal plan reveal के जगन इसके लिए एक idiom यूज गोता है वो idiom के है let the get out of the bag reveal secret, reveal plan and another idiom भी है इसके लिए spill the beans spill the beans and we have to find the correct endonium so let's two yield yield के दो मतलब होता है पहला production next surrender surrender कर देना है या फिर product टेकिन two yield का मतलब होगा यहां पर इसरेंडर surrender करना आव उसके बाद शेक हैंड हाथ मिलाना handshake करना किसे को greet करना उसके बाद आजो conceal का मतलब होता है fight clandestine या फिर disguise आप देखना यह फिर लॉस होता है कि कि खो देना एक थरफ है बताना दुशे थरफ है चुपाना option C is the correct endonium बताना और चुपाना दोनों आपाजी थें next question अकबर the great was a sagacious ruler sagacious होता है समझदा wise, thoughtful wise उसके बाद आजो options पे haughty, cunning, rude, unwise what is haughty? haughty क्या होता है? cunning भी बहुत बार बताया है यह तो पता ही होग बहुत बार लिख है arrogant, fried, conceit मतलब घमंडी arrogant, fried, conceit मतलब घमंडी होती कोन होता है? घमंडी परसन cunning बहुत बार बताया है clever, shrewd, astute, chalak clever, shrewd, astute अब उसके बाद बूर होता है जो किसी से सही से बात ना करें unwise जो गुथी मार में हो option D is the correct antonym now let's move to our synonyms hospitality is a virtue for which the natives of the east in general are highly admired hospitality क्या होता है? hospitality होता है मिट्रता अच्छे से बिहेव करना मैं तरी पूरन kind behave करना अब देखो kindness तो नहीं हो सकता अब देखो cleanliness भी नहीं हो सकता duty हों डॉक्टर भी नहीं हो सकता hospitality मतलब जह हम दूसरों के साथ कैस्ट यह कोई भी उसके साथ generous उदार प्यारवल अभी हेप करते हैं option B is the correct synonym next question how strength in cities like Mumbai or Delhi has risen to astronomical figures beyond the reach of even high celebrate people astronomical related to planets साथ हमारे ग्रह दर्शा देखना तारे एस्टोनोमिकल वही होता है related to planet the stars अब देख एक्स और बिटेंट इसका मतलब होता है extra commercial होता है हमारे related to business इसके बाद planetary related to planet option C is the correct synonym इसके बाद next question है illogical मतलब meaningless illogical का मतलब होता है कुझ जिसको कोई मतलब नहो absurd meaningless option D अब option C planetary is the correct option next question appropriate technology hold the key to a nation's development appropriate होता है कुछ इस बिल्कुल प्रॉफर होना suitable suitable exact अब देखो modern मतलब new नही suitable option B हमें मिल गया appropriate suitable मिली गया उसके बाद effective effective होता है जिसको कोई effective प्रभावशाली growing होता है बढ़ देरे देरे बढ़ता increasing here option B is the correct synonym next question he was enamored of his own world अब देरे जिसको कि वो अपनी खुद की वोई से प्यार में है उसको obsession है उसका बार बार सुमने का मन करता है in love with obsessed या फिर in love with अब देखते है options very fond of shocking होना उसके बाद concern concerned होता है worried with obsessed with in love with obsessed को मतलब क्या होता है in love with उसके बादा जौ imbued imbued का मतलब آता है हमारे पास inspired imbued means inspired with अब देखिए option के enamored मितलब obsessed with or in love with option C. Now let's move to our next portion, that is our last portion. Some journalists are guilty of indulging in yellow generalism. Yellow generalism, मतलब किसी बात को बढ़ा चड़ा के बताना, किसी बात को साध़ी बढ़ाना चब़ाना, मतलब misrepresent गर्ण, उसको सख्तरी के से ना, मतलब बढ़ा चड़ा के पताना, misrepresentation option A is the correct synonym. वल्गर-वल्गर मतलब तो sophisticated ना हो, सही ना हो, बहुत बेकार हो, भद्दी दिखे, not sophisticated. उसके बाद sensation, reporting, emotional, loud gesture, loud gesture हम यूज करते हैं, hands की movement के लिए, बट यहां पर loud gesture थो फड़ा unsuitable word है, इसका कोई मतलब नहीं बैठ रहा है, आहां पर गरम देखें तो, मैं इस रिप्रेजेंटेशन की जिबात को बढ़ाँ चड़ा कि गलत रिप्रेजेंट करना है, option A is the correct synonym. तो जो हमारा 2016 के second paper था, उसमें दस ही question आये थे, पांच एंटॉनियम के, पांच शिनॉनियम के, and here we are, तो जो जो एंटॉनियम जो नीजन शिनॉनियम, so revise your all vocab, bye-bye, take care.